नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरा चैनल AdmissionWala पर। और बात करेंगे कि 2024 में इस साल में अड्मिशन प्रोसेस में अगर हम बात करें engineering बी बीटेक की और उससे एसोसिएटेड कोर्सेस या फिर ये पूरे MHT CET के अंडर होने वाले जो अड्मिशन प्रोसेस है, प्रोसेस है जिसे हम कैप सिस्टम कहते हैं, तो उस कैप में, इस अड्मिशन प्रोसेस में क्या बदलाव इस साल हो गए हैं उस पर हम चर्चा करेंगे। ज़्यादा कुछ बदलाव नहीं है, लेकिन जो इम्पोर्टेंट बदलाव है उस पर हम चर्चा करेंगे, ताकि आप जब अड्मिशन प्रोसेस में शामिल हो जाओगे और आपने अगर पिछले साल की पूरी अड्मिशन प्रोसीजर रेफर की है तो आपके ये ध्यान में आना चाहिए कि हमारे इस साल में क्या-क्या बदलाव होते हैं। सबसे पूर्ण महत्वपूर्ण पहला बदलाव ये है कि आरक्षण में बदलाव हो चुका है। सभी को पता है कि एसईबीसी आरक्षण रिजर्वेशन इंक्लूड किया गया है बाय द स्टेट गवर्नमेंट हमारे, और फिर उससे 10% का रिजर्वेशन बढ़ने की वजह से अब रिजर्वेशन का नया कोटा 60% हो गया है और एक कैटेगरी बढ़ गई। तो ये आपको ध्यान में रखना है जिन स्टूडेंट्स को, मतलब जनरली मराठा आरक्षण कहते हैं इसे, एसईबीसी को, तो फिर जो स्टूडेंट्स मराठा इसमें आते हैं वो लोग अब ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट नहीं निकाल पाएंगे, वो लोग अभी प्रोसेस कर रहे होंगे तो उनको दिक्कत आ रही होगी। तो एसईबीसी का उनको caste caste validity non creamy layer निकालना है। तो चलिए ये हो गया एक बदलाव। हमने देखा कि रिजर्वेशन पॉलिसी में बदलाव हो चुका है और 10% एसईबीसी का रिजर्वेशन अब इस अड्मिशन प्रोसीजर में अप्लाई होगा। हालांकि उन्होंने वो कंडीशनली इंक्लूड किया है, लेकिन इस हमारे ब्रोशर से या फिर INFORMATION BROCHURE से अगर जाए तो ये रिजर्वेशन समाविष्ट किया गया है। चलिए बात करते हैं अगले इसमें। तो थोड़ा सा पात्रता में, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में भी थोड़ा सा बदलाव उन्होंने किया है। अभी थोड़ी स्पष्टता उसमें लाई है। फर्स्ट ईयर engineering की अगर हम बात करें 4 साल के कोर्सेज की, तो उसमें 10+2 लेवल पर, मतलब ट्वेल्थ लेवल पर, एचएससी लेवल पर फिजिक्स और मैथमेटिक्स जिन्होंने लिया है, और दूसरा एक उसे आ, मतलब फिजिक्स मैथमेटिक्स उनका कंपलसरी है और उसके बाद कोई दूसरा सब्जेक्ट उन्होंने दिया है, बायोटेक्नोलॉजी जैसा बायो हो या फिर टेक्निकल वोकेशनल सब्जेक्ट दिया है, और MHT CET में अगर उन्होंने पीसीएम ग्रुप दिया है तो उनको जो मेजर डिसिप्लिन्स है उसका आप, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पूरा वो जो शेड्यूल है उसका भी लिंक दे दूंगा, आपको पता चल जाएगा 29 मेजर डिसिप्लिन्स कौन से हैं, कौन से हैं और उसमें एडमिशन कौन कौन से ब्रांच में वो ले सकते हैं। तो जनरली जो हमारे वेल नोन जहाँ जिसके लिए जिसके लिए हमने सीट दी है और जिसके लिए हम कैप में शामिल हो रहे हो, सारे ब्रांचेस के लिए वो तो एलिजिबल हो ही जाएंगे। लेकिन 10+2 जो स्टूडेंट्स है, फिजिक्स और केमिस्ट्री उनका कंपलसरी था और मैथमेटिक्स के बजाय दूसरा कोई उनका सब्जेक्ट था, बायो था, और इस कंडीशन में और उन्होंने क्या किया है कि पीसीबी दिया है MHT CET के, तो उनके लिए कुछ ऑप्शंस है। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में ये आता है कि वह हमारे लिए फिर कौन कौन से ऑप्शन है engineering स्ट्रीम के अंदर। वैसे फार्मेसी के लिए तो जा सकते हैं, फार्मेसी के लिए पीसीएम वाले भी जा सकते हैं, तो पीसीबी वाले जो है स्टूडेंट्स है तो उनके लिए ये कुछ नीचे दिए हुए डिसिप्लिन्स है जो कि आती है ENGINEERING के अंडर, लेकिन वो ब्रांच के लिए हम जो कहेंगे वो एडमिशन ले सकते हैं। जैसे कि एग्रीकल्चर ENGINEERING, इसके अंदर भी चार पांच ब्रांचेस है, ये तो मेजर डिसिप्लिन दी है उन्होंने, इसके अंडर जो है आ, बहुत सारे चार पांच तो उनके एग्रीकल्चर रिलेटेड ENGINEERING के कोर्सेस है। बायोटेक्नोलॉजी का भी वैसा ही है, वो भी शेड्यूल में आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि बायोटेक्नोलॉजी के अंदर भी चार पांच जो ब्रांचेस है ENGINEERING में होने वाली वो आपको मिल सकती है। उस, उसी प्रकार से फूड ENGINEERING है, पैकेजिंग है, प्रिंटिंग है, प्रिंटिंग के भी पाँच छः कोर्सेस है, उसके बाद फार्मास्यूटिकल ENGINEERING है, फैशन, और जो भी शेड्यूल में दिया है उसके लिए आप जा सकते हैं। आप जिस कोर्स में कोर्स में इंटरेस्टेड है आप वहाँ देख सकते हैं कि आप वहाँ ENGINEERING के अंडर जो कोर्सेज रन रहे वहाँ पर पीसीबी वाली स्टूडेंट्स वहाँ पर जा सकते हैं। और उसका स्पष्ट उल्लेख इस साल उन्होंने हमारे INFORMATION BROCHURE में किया है, नियमों के पुस्तक में किया है। इसका मतलब ये है कि इन स्टूडेंट्स को, जिन स्टूडेंट्स ने मैथमेटिक्स नहीं लिया था, उनको प्रिंटिंग जैसी ब्रांचेस में वो आसानी से जा सकते हैं। तो चलिए, ये होगा एक थोड़ा सा जो बदलाव था पात्रता में, एलिजिबिलिटी में, वो हमने देखा। एक सबसे महत्वपूर्ण, बहुत दिनों से मैं इस पर चर्चा कर रहा हूँ कि वर्किंग प्रोफेशनल एक नए स्टूडेंट्स की कैटेगरी या फिर नए एडमिशन का द्वारा उन्होंने खोल दिए इस साल से। एआईसीटीई ने इस साल कुछ कॉलेजेस को, जिन कॉलेजेस ने रिक्वेस्ट की थी उन कॉलेजेस को एक डिवीजन वर्किंग प्रोफेशनल करके कोर्सेस में दिए। किसी कंप्यूटर ENGINEERING में लिया है, किसी ने मैकेनिकल में लिया होगा, जिस कॉलेज में उसकी ब्रांचेस है उसके अंडर उन्होंने एक डिवीजन एक कोर्स के लिए ले ली है। और वर्किंग प्रोफेशनल का मतलब डायरेक्ट सेकेंड ईयर के जो स्टूडेंट्स आते हैं उनका ही एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, वही उनका जो एडमिशन का प्रोसीजर है वही है इनका भी। लेकिन ये जो फिलहाल जो स्टूडेंट डिप्लोमा के बाद काम कर रहे हैं, एक्टिवली वो आ, काम कर रहे हैं, वर्किंग है, उन स्टूडेंट्स के लिए उनको भी पीजी सॉरी यूजी, उनको भी बी बीटेक करने का मौका मिले। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे डिप्लोमा पास होने के बाद कुछ वजह से वो काम पे लग जाते हैं और बाद में हर एक के या बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में होता है कि मुझे ग्रेजुएशन कंप्लीट करना था लेकिन किसी वजह से रह गया और अब वो तो ऐसा हो गया कि स्ट्रीमलाइन हो गया काम, काम छोड़ के तो नहीं कर सकते। तो उन स्टूडेंट्स के लिए, उनके लिए एक मौका प्रदान किया गया है। यहाँ पर आप आपके जहाँ से जहाँ पर आप काम कर रहे हैं उसके परिघ में, उसके रेडियल दूरी पर आप 50, अभी INFORMATION BROCHURE के अनुसार 50 किलोमीटर, लेकिन एआईसीटीई ने 75 किलोमीटर उसका दायरा बढ़ाया है। देखते हैं फाइनल क्या आता है। लेकिन फिलहाल अगर हम INFORMATION BROCHURE के जाए, महाराष्ट्र गवर्नमेंट के नियम के नियम की पुस्तक के अनुसार जाए, तो फिर आपको 50 किलोमीटर के रेडियल दूरी में परिघ में आपके जितने इंस्टीट्यूट होंगे और जितने उसमें से जिनको मान्यता होगी वर्किंग प्रोफेशनल के लिए, वहाँ पर आप एडमिशन ले सकते हो मेरिट के हिसाब से। तो आपका भी मेरिट लगेगा। इस पर पूरा डेडिकेटेड मैं वीडियो की तैयारी कर रहा हूँ, पूरी इंफॉर्मेशन वर्किंग प्रोफेशनल की सारी उस वीडियो में हम रेफर करेंगे। यहाँ पर सिर्फ एक बदलाव के तौर पर ही हम डिस्कशन कर रहे हैं, तो वहाँ पे वो लोग एडमिशन ले सकते हैं। ऐसे एडमिशन के लिए आपके पास एक साल का फुल टाइम आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए और जहाँ पे आप फिलहाल काम कर रहे हैं उनका एनओसी आपको चाहिए, क्योंकि आपको हालांकि हालांकि टाइमिंग अलग होगा कोर्स का, आपको शाम को बुलाया जा सकता है, लेकिन या हो सकता है कि आपका जो कोर्स ड्यूरेशन है वो थोड़ा सा बढ़ा दिया जाए, लेकिन आपको जो डिग्री मिलेगी वो परिपूर्ण जो बी है उसके तरह से मिलेगी, उसमें कोई पार्ट टाइम फुल टाइम ऐसा कुछ नहीं लिखा होगा। और ये जो डिग्री है आपकी इक्विवेलेंट टू जो स्टूडेंट्स अभी कर रहे हैं डायरेक्ट सेकेंडरी वाले उनके जैसे ही होगी। तो ये एक फ़ायदा आपके पास है, जैसे कि मैंने कहा डिटेल चर्चा हम बाद में करेंगे। तो दूसरा है कि एप्लीकेशन फ़ी में भी इस साल बदलाव हो गया। पिछले साल जो स्टूडेंट्स थे मतलब नॉर्मल स्टूडेंट उनके लिए 800 और कैटेगरी में जो स्टूडेंट्स आते थे उनके लिए 600 था, अब बढ़ाकर 1000 हो गया है और 800 रुपये हो गया है रिजर्व कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए। जो बाकी के स्टूडेंट्स एन आर आई ओ सी आई पे उनके लिए सेम शुल्क अभी भी है। और इतना एक छोटा सा बदलाव है, आपके 200 रुपये बढ़ाए गए हैं। तो चलिए अगला एक इंपॉर्टेंट ये है कि एडमिशन कैंसलेशन छोटी बात है, लेकिन अगर हम फ्लो में जाते हैं, एडमिशन प्रोसीजर शुरू रहता है, तो पिछली बार की तरह ही हम आ, उस पर एक्ट करते हैं। तो एक छोटी बात है, लेकिन आपको ये ध्यान में रखनी होगी कि पहले क्या होता था कि आप आपके लॉगिन से कभी भी एडमिशन कैंसिल कर सकते थे, मतलब पिछले साल के स्टूडेंट अभी भी एडमिशन कैंसिल कर सकते हैं उनके लॉगिन में जाकर। लेकिन अब क्या होगा कि इससे बहुत सारी दिक्कतें आती है, बहुत सारे केसेस पिछले साल पिछले साल ऐसी हुई थी कि स्टूडेंट ने अनजाने में उनका एडमिशन कैंसिल किया था और रिक्वेस्ट फॉर कैंसिलेशन जनरेट हो गया, इसका मतलब आपका एडमिशन कैंसिल हो गया। तो फिर रिस्टोर के लिए बहुत सारे स्टूडेंट्स फिर director of technical education Mumbai में गए थे, उनको उनको बहुत प्रॉब्लम फेस करना पड़ा, केस बाय केस उनको जाना पड़ा और फिर आ, ये उनको एडमिशन रिस्टोर में बहुत प्रॉब्लम हो गया। तो इस साल से उन्होंने ये निर्णय लिया है कि अब कट ऑफ डेट के बाद पाँच बजे, मतलब आज अगर कट ऑफ डेट है तो आज शाम के पाँच बजे के बाद कैंसिल एडमिशन की जो आपके अकाउंट में लिंक होगी वो बंद कर दी जाएगी और कट ऑफ डेट के बाद अगर आपको एडमिशन कैंसिल करना है तो फिर आपको इंस्टीट्यूट को ही जाना होगा और आप अपने मन से आप लॉगिन करके एडमिशन कैंसिल नहीं कर पाओगे। आपको कॉलेज में जाकर उनको एप्लीकेशन देना होगा और फिर आपका एडमिशन कैंसिल होगा। उसके सिवाय आपका admission cancel cut off date के बाद नहीं होगा। कट ऑफ के पहले आप कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। जैसे कि स्पॉट राउंड चल रहा है, कहीं पे आपका नंबर लगा है और फिर आपको वहाँ पे अर्जेंटली एडमिशन लेना है तो पिछले कॉलेज का एडमिशन आप कैंसिल कर पाओगे, लेकिन कट ऑफ डेट के बाद ये आप नहीं कर पाओगे। ये एक बदलाव।
दूसरा है कि एआरसी सेल्फ वेरिफिकेशन, ये भी बहुत छोटा बदलाव है। हालांकि हमने पिछले साल ऐड किया था वैसे, लेकिन ये भूल हो गई थी पिछली बार एडमिशन अथॉरिटीज़ की। उन्होंने INFORMATION BROCHURE में ये एआरसी का जो पर्याय है, हमने जो सेल्फ एआरसी जिसे हम कहते हैं, मतलब ऑनलाइन प्रोसेस के थ्रू ही कैंडिडेट ने उनका डॉक्यूमेंट वेरीफाई किया था और उसे सेल्फ अप्रूव, जिसे हम सेल्फ एआरसी कहते हैं, सेल्फ वेरिफिकेशन किया था। लेकिन पिछले INFORMATION BROCHURE में सेल्फ वेरिफिकेशन की कोई बात नहीं थी, सिर्फ वहाँ पर एआरसी की बात की थी और वो गलती उन्होंने इस बार दुरुस्त की है और वो उन्होंने उस बुक में डाला है कि आप कैंडिडेट क्या करेंगे, सेल्फ एआरसी कर सकते हैं और सेल्फ एआरसी को उनको उन्होंने मौका दे दिया है। पिछले साल जैसे हमने काम किया था वैसे उस, इस साल भी चलेगा, लेकिन वो बुक में नहीं था, रूल में नहीं था, अब उनको रूल में उन्होंने डाला दिया, डाल दिया। दूसरा एक छोटा सा बदलाव है कि इस साल से लक्ष्मी नारायण इनोवेशन टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी जो पहले एलआईटी थी, अब वो नागपुर का जो है, इनको भी मतलब ज़्यादातर उनके ट्रेडिशनल कोर्सेज से, सॉरी जो कंप्यूटर engineering, IT वगैरह से अलग उनके कोर्सेज केमिकल में है शायद, तो उनका एडमिशन प्रोसीजर भी अब इस, इसमें इंक्लूड किया है। जैसे आ, आ, इसका क्या आईसीटी का था, उसी प्रकार से उनका भी अब एडमिशन प्रोसीजर होगा। सेवेंटी परसेंट जो स्टेट लेवल पर सीट होंगे, थर्टी परसेंट ऑल इंडिया से सीट उनके भरे जाएंगे। ये एक छोटा सा बदलाव था। तो दोस्तों हमने कुछ डिस्कशन किया कि इस साल एडमिशन प्रोसीजर में क्या बदलाव, मेजर बदलाव कुछ भी नहीं है। पोर्टल आपके लिए खुलेगा, आपको फिर से अप्लाई करना है, जो कि उन्होंने पहले ट्राई किया था कि एक ही जहां से आपने सीईटी का फॉर्म भरा है वहीं पे क्या आपके लिए आपको दे दे। हो सकता है कि वहाँ पे जो बटन है वहाँ पे क्लिक करने के बाद आपका वो, जो करंट फोल्डर एक्टिवेट हो गया है पोर्टल, वहाँ पे आपको रिडायरेक्ट किया जाए और वहाँ आपके आपको फॉर्म भरने के लिए बोल दिया जाए। लेकिन ज़्यादा कुछ बदलाव नहीं है। अगर आपके मन में है कोई सवाल इसके रिगार्डिंग तो पूछिएगा कमेंट्स बॉक्स में, मैं कोशिश करूंगा उनके जवाब देने की। रुकते हैं यहाँ पर, फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।